दोस्तों, किसी भी राष्ट्र के सामाजिक एवं आर्थिक विकास में बैंकों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। भारत एक ग्रामीण प्रधान देश है, जिसके कारण गांवों और छोटे शहरों में बड़ी संख्या में विभिन्न प्रकार के बैंकों की शाखाएं खोली जा रही है, जहां कई सरकारी योजनाओं को लागू किए जाते हैं। इस तरह के बैंकों में हमेशा से रोजगार की कई पद सृजित किए जाते हैं। इस वीडियो के माध्यम से हम लोग क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों में करियर के विभिन्न संभावनाओं के बारे में जानेंगे। इसके लिए शैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए, एज क्राइटेरिया कितनी होनी चाहिए, इन सबको भी देखेंगे। साथ ही हम लोग जानेंगे कि इन पदों में होने वाले नियुक्ति के एग्जाम्स पैटर्न क्या होते हैं, सिलेबस और सैलरी के बारे में भी विस्तार पूर्वक देखेंगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों में कार्य क्या होते हैं। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना ग्रामीण या छोटे शहरों में विशेष रूप से छोटे एवं सीमांत किसानों, मजदूरों, व्यापारियों, कारीगरों तथा छोटे उद्यमियों को क्रेडिट एवं अन्य सुविधाओं देकर कृषि, व्यापार और उद्योग धंधों का विकास करना होता है। ये बैंक सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों द्वारा 35% के शेयर के साथ प्रतिनियोजित रूप से स्थापित किए जाते हैं। वर्तमान में हमारे देश में छप्पन से अधिक क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक के लगभग इक्कीस हजार से अधिक शाखाएं हैं। इन बैंकों में अपने कार्यों का प्रबंधन और अपने विस्तार योजनाओं को पूरा करने के लिए बड़ी मात्रा में कर्मियों की आवश्यकता होती है। इसके लिए इन बैंकों में कर्मी की बहाली का कार्य बैंकिंग कार्मिक चयन संस्थान आईबीपीएस को दिया जाता है। आइए हम लोग क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों में होने वाली नियुक्ति में कौन-कौन से पद होते हैं इसके बारे में जानते हैं। इन संस्थानों में होने वाली नियुक्ति को समूह क यानी बैंक में अधिकारी स्केल वन, टू और थ्री तथा समूह ख सहायक कार्यालय के रूप में विभाजित किया गया है। अब विस्तार पूर्वक समूह क के अंतर्गत आने वाले पदों के बारे में जान लेते हैं। स्केल वन सामान्य बैंकिंग अधिकारी के लिए सभी विषयों के स्नातक उत्तीर्ण अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं, लेकिन कृषि, पशुपालन, मार्केटिंग, कोऑपरेशन, बागवानी, मत्स्य पालन, पशुपालन, चिकित्सक विज्ञान, IT, law graduate and management field से जुड़े स्नातक के अभ्यर्थियों को प्राथमिकता दी जाती है। इस पद में कार्यरत कर्मियों को औसतन सैलरी तैंतालीस हजार रुपये तक की एट हैंड मिलती है। वहीं स्केल टू और थ्री समान बैंकिंग अधिकारी के पद के लिए अभ्यर्थी को 50% अंकों के साथ स्नातक उत्तीर्ण होना चाहिए। इन पदों में स्केल वन में बताए गए विषयों के स्नातक उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को भी प्राथमिकता दी जाती है। साथ ही स्केल टू के लिए वित्तीय संस्थान में अधिकारी के रूप में दो वर्ष का अनुभव तथा स्केल थ्री के लिए किसी मान्यता प्राप्त संस्थान में पाँच वर्षों का अनुभव को अतिरिक्त अपेक्षा की जाती है। सैलरी और स्केल की बात करें तो इस पद में कार्यरत व्यक्ति की सैलरी लगभग पचास हजार रुपये तक की होती है, जो आपके पद के अनुसार अलग-अलग हो सकती है। अब हम लोग समूह ख के अंतर्गत आने वाले कार्यालय सहायक के पदों के बारे में जानते हैं। यह मुख्यतः मल्टीपर्पज कर्मचारी के होते हैं, जैसे क्लर्क, ऑपरेटर, लिपिक, पीओ इत्यादि। इन पदों में स्नातक उत्तीर्ण वैसे अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं जिनकी उम्र सीमा 18 वर्ष से लेकर 30 वर्ष तक की होती है। वहीं उम्र में रिजर्व कैटेगरी के लिए कुछ छूट दी जाती है। बताए गए सभी योग्यताओं के साथ साथ अभ्यर्थी के पास कंप्यूटर नॉलेज तथा स्थानीय भाषा का ज्ञान होना अति आवश्यक होता है।
ऑफिस असिस्टेंट पोस्ट के लिए सैलरी लगभग आपका सत्ताईस हजार रुपये तक की होती है। चलिए अब हम लोग I P B S R R B के अंतर्गत होने वाले नियुक्ति के एग्जाम्स पैटर्न, सिलेबस और सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में जान लेते हैं। सिलेक्शन के लिए अभ्यर्थी को तीन स्टेज से गुजरने पड़ती है, पीटी, मेंस और इंटरव्यू। पीटी केवल ऑफिस असिस्टेंट और स्केल वन के पोस्ट के लिए आयोजित करवाए जाते हैं। पीटी यानी प्रारंभिक परीक्षा के लिए एग्जाम पैटर्न की बात करें तो इसके अंतर्गत ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं। इसके लिए सभी अभ्यर्थियों को 45 मिनट की समय दी जाती है। इसमें क्वांटिटेटिव एबिलिटी और रीजनिंग से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। इसके प्रत्येक सेक्शन में 40 अंक निर्धारित की जाती है। इसमें नेगेटिव मार्किंग सिस्टम भी होती है। प्रश्न का लैंग्वेज आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों होगी। वहीं मेंस एग्जाम्स की बात करें तो यह सभी पदों के लिए आवश्यक होता है। इसमें भी प्रश्न की प्रकृति ऑब्जेक्टिव होती है। इसके लिए अभ्यर्थियों को दो घंटे की समय दी जाती है। सिलेबस की बात करें तो मेंस एग्जाम्स के सिलेबस के अंतर्गत reasoning, general awareness, numerical ability, language efficiency, computer knowledge, data interpretation सम्मिलित आते हैं। इसके अलावा स्केल टू और स्केल थ्री के अभ्यर्थियों को अलग से फाइनेंशियल अवेयरनेस से प्रश्न पूछे जाते हैं। पीटी और मेंस एग्जाम्स क्लियर करने वाले अभ्यर्थियों को इंटरव्यू के लिए आमंत्रित किए जाते हैं, जहां डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और कुछ प्रश्नों को पूछे जाते हैं। इन सब प्रक्रिया में गुजरने के बाद आप क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक में करियर बना सकते हैं। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक के प्रत्येक पोस्ट के सिलेक्शन प्रोसेस के लिए एक अलग से वीडियो बनी हुई है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन या फिर आई बटन में मिल जाएगा। और दोस्तों, मैं वीडियो के अंत में बता देना चाहता हूं कि क्षेत्रीय बैंकों में कार्य करने वाले अभ्यर्थियों को सार्वजनिक क्षेत्रों में प्राथमिकता दी जाती है। वहां आप लेटरल एंट्री के माध्यम से विभिन्न पदों में आवेदन कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप इस वीडियो के माध्यम से क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक में होने वाले सभी नियुक्ति और सभी पदों के बारे में विस्तार पूर्वक समझ गए होंगे। इससे संबंधित किसी भी प्रकार का क्वेश्चन या क्यूरी होगा तो आप हमें कमेंट्स के माध्यम से पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई करियर गाइडलाइन के साथ, नई कोर्स रिव्यू के साथ, नई जॉब अपॉर्चुनिटी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।